हेलो दोस्तों, ये मेरी न्यू स्टोरी। अगर आप लोग इस स्टोरी को डेली सुनना चाहते हैं तो आपको स्टोरी का दिया गया लाइक टारगेट कंप्लीट करना होगा। लाइक टारगेट कंप्लीट होने पर ही आगे के एपिसोड्स आएंगे। अगर लाइक टारगेट कंप्लीट नहीं होगा तो ये स्टोरी भी बाकी स्टोरी की तरह बंद हो जाएगी। नेक्स्ट एपिसोड के लिए 100 लाइक टारगेट है। जितनी जल्दी इस वीडियो पर 100 लाइक टारगेट कंप्लीट हो जाएगा, मैं नेक्स्ट एपिसोड अपलोड कर दूंगा।
ये कहानी है आस्था नाम की लड़की की, जिसने अपने प्यारे पति को छोड़ दिया अपने परिवार के कहने से, जो उसे रोज उसके कान भरते थे उसके पति के खिलाफ, क्योंकि उन्हें उसकी प्रॉपर्टी चाहिए थी। जब वो डिवोर्स लेके घर से बाहर निकलती है तब कोई उसे किडनैप कर लेता है और बहुत सी जयक्ति करता है। अंत में वो मर जाती है। मरने से पहले उसे राज पता चलता है कि उसका किडनैप किसी और ने नहीं, उसके परिवार ने ही करवाया था। वो उससे प्यार नहीं बल्कि नफरत करते थे। उसका पति ही उससे प्यार करता था, जो उसे बचाने के लिए खुद की जान तक दे दी। ये बात उसे मौत के समय पता चली और वो मर जाती है। मगर जब वो जागती है तब खुद को आलीशान कमरे में पाती है। खुद को देखती है मगर उसे कुछ समझ नहीं आता कि वो तो मर चुकी थी तो फिर जिंदा कैसे। जब खुद को देखती है तो चौंक जाती है, क्योंकि न उसके शरीर पे कोई निशान था न कोई मारपीट के निशान, बेदाग खूबसूरत चेहरा। वो जब 19 साल की थी तब उसका चेहरा ऐसा था, मतलब उसका रिबर्थ हुआ है। उसे यकीन नहीं आता तो कमरे को चेक करती है, मगर कमरे को देख उसे याद आता है कि ये तो उसका कमरा है जिसमें वो शादी के बाद रहती थी। उसे तो यकीन ही नहीं आता कि उसका रिबर्थ हुआ है। मगर थोड़े समय बाद गॉड को थैंक यू कहती है और डोर के नीचे जाने ही वाली होती है अपने पति को ढूंढने के, वो सामने आ जाता है। उसे देख आस्था अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं रख पाती और रो पड़ती है। आस्था जब अविनाश के गले लगती है तब वो चौंक जाता है, क्योंकि उसकी पत्नी उसके करीब तो क्या टच भी नहीं करने देती थी। आज वो खुद उसके गले लगे रो रही है। मगर जब उसके कान में आस्था के रोने की आवाज आती है तब होश में आता है। उसको शांत पहले करता है, पानी पिलाया। आस्था देख रही थी सब कुछ कि वो जिससे इतनी नफरत करती थी आज वो कैसे उसका ख्याल रख रहा है। इसीलिए उसे बहुत दुख होता है। जब अविनाश आस्था को खोए हुए देखता है तो आवाज करता है जिसे होश में आती है। अविनाश उसे बहुत कुछ पूछना चाहता था मगर कुछ सोच उससे कुछ नहीं कहता। उसे उसका ख्याल रखने को कहता है और मेडिसिन लेने को बोलता है, क्योंकि वो जानता था कि उसकी पत्नी उससे कितनी नफरत करती है। उसकी शकल भी देखना नहीं चाहती थी और बुखार में वो उसे और ज्यादा बीमार करना नहीं चाहता था। इसलिए जब वो जब कमरे से बाहर जाने के लिए मुड़ता है तो आस्था उसका हाथ पकड़ लेती है और कहती है कि आप कहाँ जा रहे हैं मुझे छोड़कर, तो वो उससे अपना हाथ छुड़ा कर कर कहता है कि उसे कुछ काम है उससे। आस्था मन में सोचती है कि उसे क्या कहे कि वो यहाँ रुक जाए, इसीलिए वो कहती है कि उसे पानी चाहिए। अविनाश को उसका बिहेवियर आज कुछ अलग सा लगता है मगर फिर भी उसे पानी देता है।
जब वो वापस मुड़ता है तो फिर आस्था उसे मेडिसिन देने के लिए कहती है। ऐसे ही कोई ना कोई बहाना बनाती रहती है और उसे रोकती है। अविनाश तंग आकर आखिरकार पूछ ही लेगा है कि वो उससे क्या चाहती है, क्योंकि वो पहले से ही दुखी था। एक तो उसकी बीवी बीमार है, उसका बॉयफ्रेंड भी है, और वो उससे देखना तो क्या उससे बात करना भी पसंद नहीं करती। आज वो उसे रोकने के लिए बहाने बना रही है। आस्था भी फिर सीधे सीधे उससे बता देती है कि वो चाहती कि वो उसके साथ रहे, उसका ख्याल रखे। मगर ये सुन के अविनाश के होश उड़ जाते हैं। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि उसकी बीवी उसे उसके पास रुकने के लिए कह रही है, इसीलिए वो दोबारा पूछता है कि तुमने अभी अभी क्या कहा, तो वो दोबारा अपने पास आने के लिए कहती है। मगर जब वो नहीं आता तो गुस्सा आता है उसे, मगर अपने गुस्से को शांत कर कहती कि तुम मेरे तीन गिनने तक नहीं आए तो देख लेना। ए सुन के उस बेचारी की हवा ही निकल जाती है, क्योंकि पहली बार उसकी पत्नी उसे अपने पास खुद से बुला रही थी। वो जब उसके पास पहुंचता है तो आस्था उसे अपने पास खींच लेती है और बेड पे साइड हो जाती है। अविनाश तो शोक में चला जाता है, मगर होश में आते ही जब उससे रहा नहीं जाता तब पूछता है, जब तुम्हारे बॉयफ्रेंड को पता चलेगा कि तुम मेरे करीब हो तो क्या होगा, अभी तुम मेरे पास आ रही हो मगर फिर तुम दूर हो जाएगी, इसीलिए बेहतर है कि तुम मुझसे दूर ही रहो। ये कह के जब वो जाने वाला होता है तब आस्था उसका हाथ पकड़ लेती है। आस्था अविनाश का हाथ पकड़ लेती है और फिर उसे बेड पे गिरा के खुद उस पे चढ़ के बैठ जाती है और अविनाश को कहती है कि मैं उस पागल आदमी से प्यार नहीं करती हूँ तो दोबारा मेरा नाम उसके साथ मत जोड़ना। अविनाश कहता है कि अब तब तो तुम उसके लिए मुझसे लड़ती थी, मैं तुम्हारा यकीन क्यों करूं। अविनाश मन में सोचता है तुम उसके लिए मुझसे लड़के प्रोजेक्ट उसको देती थी और मैं बस उसे तुम्हारे साथ देख जलता था, कुछ भी नहीं कर पाता था, मेरी बीवी थी फिर भी। वो अपने विचार से बाहर तब आता है जब उसे आस्था की आवाज आती है जो उससे कह रही थी कि वो मेरा कुछ नहीं लगता अब से, क्योंकि ये कह के वो चुप हो जाती है। तो अविनाश उससे पूछता है क्योंकि क्या? तब आस्था उससे पूछती है कि क्या मैं जो कहूंगी उस पर आप यकीन करेंगे। आस्था अपने मन में सोचती है कि जिसे मैंने अपना माना टूटकर प्यार किया उसने मेरा सौदा कर दिया, मगर मैं बच के भाग निकली, मगर मेरी किस्मत खराब थी कि मेरा एक्सीडेंट हो गया क्योंकि मैं भागने की हालत में ही नहीं थी। उसे याद आता है कि कैसे उसका प्यार उसे जलता था और बैल से मरता भी था। ये याद करके वो कांप उठी। ए अविनाश ने देखा, मगर वो जानना भी चाहता था कि उसकी बीवी क्यों अब उस आदमी से अब नफरत करती है। वो उसकी आंखों में उसके लिए नफरत साफ देख सकता था। उसने फिर पूछा कि क्यों अब वो उस विक्रम से नफरत करती है। तब आस्था अपनी ख्याली दुनिया से बाहर आती है और कहती है कि क्योंकि मैंने मेरी बहन और उस विक्रम को साथ देखा था होटल रूम में एक साथ, जिसके बाद मुझे कोई होश ही नहीं रहा, मगर तब मैंने उनकी बात करते हुए सुना कि वो हमें मारने के बाद हमारी प्रॉपर्टी हथियाना चाहते हैं और उससे पहले हमारा सौदा करना चाहते हैं ताकि आप हमें छोड़ दे, और इस काम में हमारा पूरा परिवार उनका साथ दे रहा है। वो ही लोग हमें आपके खिलाफ भड़कते थे जिससे मैं आपको छोड़ दूं। मैंने जैसे ही उनकी बात सुनी मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा था, मगर जब मैंने कड़ियाँ जोड़ी तब समझ में आया कि वो अकेले तो सब कुछ कर नहीं सकते। फिर हमें विश्वास हुआ, हम वहां से निकल गए, हमें कोई होश ही नहीं था। उस वक्त बरसात में भीगने से हमें बुखार हो गया। मुझे कुछ समझ में ही नहीं आया कि कहा जाए क्या करूं, मगर तब तक आप वहां पहुंच गए, मगर मैं बेहोश हो चुकी थी।
ये सुन के तो अविनाश को भी झटका लगा कि आस्था के परिवार वाले उसे मारना चाहते हैं और विक्रम और जानकी दोनों साथ है। उसे इतना ही पता था कि उसकी बहन उसे नफरत करती है, मगर इस हद तक उसने भी सोचा भी न था। वो फिर होश में आता है और आस्था से पूछता है कि वो सब तो ठीक है, मगर तुम तो मुझसे नफरत करती हो ना, फिर तुम मेरे साथ क्यों रहना चाहती हो? क्या तुम मुझे तोड़ना चाहती हो? तो प्लीज़ मुझसे दूर ही रहो, मुझमें हिम्मत नहीं है कि तुम्हारे पास आके तुम्हारा धोखा सहन कर सकूँ। तुम धोखा दे रही हो तो मत करो ऐसा, आई रिक्वेस्ट यू. ए सुन के आस्था को भी एहसास होता है कि उसने अविनाश को कितना हर्ट किया है। वो उससे कहती है, मैं कोई झूठ नहीं बोल रही, मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ अविनाश, मगर मेरी फैमिली की बातों में आकर मैंने हमेशा तुम्हें गलत समझा। तुम्हारे प्रति मेरे प्यार का मैंने गला घोट दिया, मगर अब नहीं, मेरे सामने सब सच आ गया है, वो लोग यही चाहते हैं मैं तुम्हें छोड़ दूँ। आस्था को याद आता है कि कैसे अविनाश के डाइवोर्स के बाद उसकी जिंदगी नरक बन गई। उसके परिवार वालों ने उसके प्यार ने उसका किडनैप करके कितना टॉर्चर किया और फिर बेच भी दिया। अंत में एक्सीडेंट हो गया, वो मर गई। मगर भगवान को उस पे तरस आ गया और उसका दूसरा जन्म हुआ सिर्फ उसके पति के लिए और बदले के लिए। वो भूली नहीं थी कैसे उन लोगों ने अविनाश को मारने के लिए फोर्स किया था, सिर्फ उसे बचाने के लिए अविनाश ने खुद को मार दिया, मगर फिर भी ये लोग उसे नहीं छोड़ा और उसे बेच दिया गया। ये सब याद करके वो कांप उठी। उसे श्वास लेने में तकलीफ होने लगी और बेहोश हो गई। आस्था को बेहोश होता देख अविनाश घबरा जाता है और जल्दी से आस्था को साइड कर लेटाता है उसे और खुद खड़ा होके पानी के छींटे मारता है। मगर जब वो होश में नहीं आती तो दोबारा मारता है। फिर धीरे धीरे आस्था को होश आता है, मगर वो फिर भी कमजोर होती। जब अविनाश देखता है कि आस्था को होश आ गया है तो बहुत खुश होता है। आस्था देखती है कि अविनाश उसके लिए कितना परेशान है, इसीलिए वो उसका हाथ पकड़ के बेड पर बिताती है। अविनाश भी उससे थोड़ा दूर बैठ जाता है क्योंकि अब भी उसे भरोसा नहीं हो रहा था कि उसकी वाइफ उससे प्यार करती है। आस्था देखती है कि वो उससे दूर बैठा है तो खुद थोड़ा खिसकते हुए उसके पास बैठ जाती है। अविनाश कुछ भी नहीं कहता तो आस्था थोड़े समय बाद पूछती है, क्या आप मुझे माफ करके अपना पाएंगे? क्या आप मुझसे प्यार कर पाएंगे भविष्य में? क्या आप मेरी गलतियों के लिए मुझे माफ नहीं कर सकते? अविनाश कुछ सोचता है। जब आस्था को कोई जवाब नहीं मिलता तो उसे लगता है कि अविनाश उसे माफ नहीं करेंगे, सोच दुखी हो जाती है। जब अविनाश आस्था का उतरा हुआ चेहरा देखता है तो उसे समझ आ जाता है कि वो क्या सच रही है। इसीलिए फाइनली वो उससे कहता है कि मैं तुम्हें माफ कर दूंगा, मगर तुम्हें प्रोमिस करना होगा कि तुम मुझे धोखा नहीं दोगी, विक्रम से दूर रहोगी और अपनी फैमिली से भी। तुम सिर्फ मुझसे प्यार करोगी, मुझे कभी हर्ट नहीं करोगी तो मैं तुम्हें माफ कर सकता हूँ, बोलो मंजूर है तुम्हें? तो आस्था कहती है खुशी के साथ कि उसे मंजूर है। अविनाश जानता था कि आस्था अपना प्रोमिस कभी नहीं तोड़ती, चाहे कुछ भी हो जाए, इसीलिए ही वो उससे प्रोमिस मांग रहा था। दूसरी तरफ आस्था को तो बस अपने पति का साथ चाहिए था, जिसके लिए वो फिर से इस दुनिया में आई है। अविनाश उससे कहता है, तुम रुको, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेके आता हूँ। ये बोल के वो खाना लेने नीचे किचन में चला जाता है। आस्था सोचती है उसका पति कितना केयरिंग है, वो क्या सोच उस विक्रम से प्यार कर बैठी। फिर वो अपने बदले के बारे में सोचने लगती है कि कैसे क्या करना है।
वो अभी सोच ही रही होती है, उतने में अविनाश आता है और वो फिर अपनी सोच से बाहर आती है। वो देखती है कि अविनाश उसके लिए दलिया लेके आया है, ये देख के उसका मूड बिगड़ जाता है, मगर जब उसके साथ साथ पुलाव, काजू मसाला का शाक देखती है तो मुँह में पानी आ जाता है। अविनाश जब उसे दलिया खिलाने जाता है, ये देख वो तरह तरह के मुँह बनाती है। वो कहती है कि उसे ये नहीं खाना। अविनाश कहता है कि वो बीमार है तो उसे यही खाना चाहिए। जब वो नहीं मानती तब कहता है, अगर तुम ये पूरा फिनिश करेगी तो मैं तुम्हें अपने खाने में से थोड़ा खाने दूँगा। आस्था तो ये सुन के खुश हो जाती है और जल्दी जल्दी खाने लगती है। अविनाश जब ये देखता है तो आस्था बहुत प्यारी लगती है। आखिर हमारी आस्था चुलबुली, मैच्योर, बहुत खूबसूरत और थोड़ी चबी थी। जब वो खाना खा रही थी तो अविनाश तो उसे देखता ही रह गया। तब तक आस्था दलिया खत्म कर चुकी थी, इसीलिए ललचाई नजरों से अविनाश के खाने को देख रही थी। ये देख अविनाश अपनी प्लेट ला के उसके पास बैठ जाता है। आस्था ये देख जल्दी से खाने का एक बाइट लेती है। जब वो खाने वाली होती है तब उसे याद आता है अविनाश भी भूखा होगा, क्योंकि उसे याद आता है जब कभी वो नहीं खाती तब वो भी नहीं खाता। ये याद आते ही वो बाइट अविनाश के मुँह के पास ले जाती है। अविनाश जब उसे ऐसा करता देखता है तब उसे बहुत खुशी होती है, क्योंकि आज पहली बार उसकी पत्नी उसे खिला रही थी। ये सोच वो खा लेता है और एक बाइट लेके उसको भी खिलाता है। आस्था भी खा लेती है। ऐसे ही डिनर कंप्लीट करते हैं वो लोग। अविनाश प्लेट लेके नीचे रखने के लिए जा रहा था, तब आस्था उसका हाथ पकड़ लेती है और उससे पूछती है कि आप वापस आएँगे ने। ये सुन अविनाश कंफ्यूज होके उसे देखता है, जैसे पूछना चाह रहा हो क्या कहना चाहती हो। ये देख वो हिचकिचाते हुए पूछती है, क्या आप मेरे साथ मतलब एक कमरे में मतलब एक साथ इतना बोल अपना सर नीचे कर लेती है। अविनाश ये देख समझ जाता है कि वो क्या कहना चाहती है, इसीलिए कहता है आता हूँ। ए बोल के चला जाता है। आस्था को बहुत शर्मा रही थी, मगर फिर खुद को समझती है कि वो तेरा पति है, तू सिर्फ उसे अपने साथ सोने के लिए पूछ रही थी, उसने क्या बड़ी बात है। ये सोच वो अपने आप को कंट्रोल करती है। तब तक अविनाश भी आ जाता है और बेड पे उससे दूर होके सो जाता है। ये देख आस्था मुँह बनाती है और सो जाती है, मगर नींद दोनों को ही नहीं आ रही थी। दोनों करवट बदलते हैं, मगर दोनों के फेस एक दूसरे के सामने आ जाता है। अविनाश पूछता है कि तुम्हें नींद नहीं आ रही, ये बोल वो उसका बुखार चेक करता है जो हल्का हल्का अब भी था। आस्था कहती है सुबह तक उतर जाएगा। अविनाश पूछता है तुमने मेडिसिन ले ली ना? आस्था हाँ में सिर हिलाती है। अब उसे समझ नहीं आ रहा था क्या पूछे, इसीलिए कहता है कि अब सो जाओ तुम, गुड नाइट बोल करवट बदलता है, मगर आस्था को ये अच्छा नहीं लगता तो वो अविनाश को पीछे से हग कर लेती है। ये देख वो कहता है ये क्या कर रही हो तुम? तो आस्था कहती है हग कर रही हूँ और क्या, अपने पति को ही कर रही ना दूसरे के पति को। ये सुन अविनाश शांत हो जाता है जो उससे खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रहा था। थोड़े समय बाद जब अविनाश देखता है कि वो से चुकी है तो उसके तरफ करवट बदल के हग कर लेता है और सो जाता है और स्माइल करता है। उसकी स्माइल ऐसी थी कि आज वो खुल के मुस्कुरा रहा है, आज उसे दुनिया की सारी खुशी मिल गई हो और उसे कुछ नहीं चाहिए।
जब सुबह सबसे पहले अविनाश की आँख खुलती है तो आस्था की तरफ़ देखता है जो सुकून से सो रही थी। वो कुछ देर उसे देखता है, फिर जिम में चला जाता है। जब वो वापस आता है तो आस्था को उठाता है। जब आस्था की नींद खुलती है तो पहले अविनाश को गुड मॉर्निंग बोलती है। पर अविनाश को शरारत सुझाती है, वो आस्था के ऊपर आके उसके ऊपर झुकने लगता है। ये देख आस्था की नींद उड़ जाती है। अविनाश ऐसे रूखे सूखे कौन विश करता है बीवी। आस्था कहती है कि मैं अविनाश कोई बात नहीं, मैं खुद मेरी मॉर्निंग किस ले लूँगा। ये बोल वो उसके पास जाने लगता है। ये देख आस्था थोड़ी नर्वस हो जाती है। ये देख अविनाश दूर हो जाता है। आस्था जब देखती है अविनाश जा रहा है बिना कुछ बोले तो वो उसे खिंच के बोलती है कि क्या हुआ। अविनाश कहता है तुम नर्वस हो तो इसीलिए जब तुम कंफर्टेबल हो जाओ तब करेंगे। ये सुन आस्था को खुशी मिलती है कि उसका पति उसे समझता है। वो खुद आगे बढ़ उसके गाल पे किस करती है। ये देखकर अविनाश जमसा जाता है। उसका हाथ अपने आप अपने गाल पे चला जाता है। ऐसा उसका रिएक्शन देख आस्था को खुशी मिलती है। अविनाश होश में आता है जब उसे वॉशरूम के दरवाजे की बंद होने की आवाज़ आती है। अविनाश फिर सिर झटक के नहाने चला जाता है। आस्था जब नहा लेती है तब उसे याद आता है कि वो कपड़े लाना ही भूल गई है। ये देख खुद को थप्पड़ मार के कहती है, पागल है तू। आस्था अपने पति के सिर्फ़ गाल पर किस करने से इतना शर्माने के कारण कपड़े लाना तक भूल गई। वो जब सिर बाहर निकल के देखती है तो उसे कमरे में कोई नहीं दिखाता। ये देख वो सिर्फ़ टावल लपेट के बाहर आ जाती है। उसी समय पर अविनाश भी नहा के कमरे में आता है। आस्था को इस हाल में देख जमसा जाता है। आस्था दरवाजे के खुलने की आवाज़ से उस तरफ़ देखती है तो अविनाश को देख जल्दी से खुद को छुपाने की कोशिश करती है। ये देख अविनाश उसके तरफ़ अपने कदम बढ़ाने लगता है। ये देख आस्था पीछे की तरफ़ जाते हुए दीवार से जा लगती है। तब तक अविनाश उसके पास जा पहुँचा था। वो आस्था के दोनों बाजू अपने हाथ रख देता है जिससे वो कहीं जा ना पाए। अविनाश आस्था की खुशबू से मदहोश हुए जा रहा था और दूसरी साइड उसने अपने डिजायर को जितना छिपाया था आज वो आस्था को देख बाहर आ रहे थे। अविनाश का मन कर रहा था कि वो आस्था को अपने प्यार का एहसास दिलाएँ। उसको खुद में महसूस कर बताना चाहता था कि वो उससे कितना प्यार करता है। आस्था ये महसूस कर सकती थी कि अविनाश उससे क्या चाहता है, क्योंकि आज तक वो किसी भी लड़की के करीब नहीं आया था। वो सिर्फ़ उसे प्यार करता था। वो उसे इतनी शिद्दत से प्यार करता था कि उसके लिए कुछ भी कर सकता था। और आस्था ये उसकी पास्ट लाइफ में देख चुकी थी। अविनाश आस्था की तरफ़ देखने लगता है, जो खुद उसे ही देख रही थी। अविनाश आस्था से पूछता है कि क्या वो उसे किस कर सकता है। आस्था ये देख शर्माने लगती है और अपना सिर झुका लेती है। ये देख अविनाश को लगता वो इसके लिए तैयार नहीं है। निराश होकर दूर हो जाता है। जाने ही वाला होता है कि आस्था पूछती है कि क्या हुआ, तुम जा क्यों रहे हो। ये सुन अविनाश रुक के उसे कंफ्यूजन में पूछता है कि तुम ही तो नहीं चाहती थी। ये सुन आस्था समझ जाती है कि वो क्या चाहता है, क्योंकि वो लोगों के दिमाग को पढ़ सकती थी।
चलिए हमने शुरुआत में ही बता दिया था कि आस्था मल्टी टैलेंटेड है और भी राज है उसके जो कहानी में आगे देखने को मिलेंगे। आस्था उससे पूछती है, तुम्हें ऐसा क्यों लगा? अविनाश कुछ नहीं कह पाता। तब आस्था कहती है, हर चुटकी का जवाब ना नहीं होता। ये सुन अविनाश उसके पास आता है और लिप टू लिप किस करता है। ये किस दोनों की फर्स्ट किस थी। अविनाश और आस्था उसमें खो ही जाते हैं। समय के साथ वाइडली किस करने लगते हैं। थोड़े समय बाद दोनों अलग होते हैं। अविनाश आस्था के बाल संवारता है जो खराब हो गए थे और फिर उसके देखने लगता है। ये देख आस्था का चेहरा जलने लगता है। अविनाश फिर उसे कपड़े बदलने को कहता है क्योंकि वो जानता था वो खुद को नहीं रोक पाएगा। फिर ये सुन आस्था कपड़े लेके भाग जाती है। ये देख अविनाश के चेहरे पर स्माइल आ जाती है। वॉशरूम में आस्था भी शर्मा रही थी, फिर खुद को मिरर में देख कहती है, अविनाश अब सिर्फ उसका है, उसे उससे अपना बनाना है हर हाल में, क्योंकि उसे याद आता है कैसे अदिति उससे झूठ बोला था कि वो उसकी गर्लफ्रेंड है और वो अविनाश के साथ हमबिस्तर होगी। ये सब याद आते ही उसे अदिति पर बहुत गुस्सा आता है और मन में कहती है, अविनाश तो अब सिर्फ मेरा है, मैं उसे किसका भी नहीं होने दूंगी, चाहे उसके लिए मुझे किसकी जान भी क्यों ना लेनी पड़े। इस वक्त अविनाश उससे देखता तो लगता ये उसकी बीवी है ही नहीं, क्योंकि वो उसके सामने मासूम बनके रहती थी। बाकी वो दुनिया के लिए डेविल है, मगर ये बात किसी को नहीं पता थी, यहाँ तक उसके परिवार वालों को भी नहीं। अविनाश उसका ऑब्सेशन बन चुका था जिसे वो किसी भी हालत में अपने से दूर नहीं करना चाहती थी। ये सोच अपना मुंह वाश कर कपड़े पहने के आती है बाहर। अविनाश को अपने रूम में अभी तक देख उसे खुशी मिलती है। अविनाश जब आस्था को देखता है तो स्माइल के साथ उसे नाश्ते के लिए अपने साथ चलने को बोलता है। तब आस्था को याद आता है उसे तो बहुत भूख लगी है, इसीलिए वो अविनाश का हाथ पकड़ नीचे जाने लगती है। अविनाश की तो आस्था के उसका हाथ पकड़ने से धड़कन फास्ट होने लगती है, मगर खुद को संभाल स्माइल के साथ उसके साथ ही चलने लगता है। दोनों नीचे आते हैं तो अविनाश आस्था के लिए पहले चेयर खींच के बिठाया, फिर खुद जाके हेड चेयर पर बैठ जाता है। बैठने के बाद वो आस्था अपने लिए ब्रेकफास्ट निकलता है जो उसने प्रिपेयर किया था आस्था के लिए। उसके घर में नौकर नहीं थे क्योंकि उसे पर्सनल स्पेस चाहिए होता था, इसीलिए नौकर सफाई कर चले जाते थे। दोनों ब्रेकफास्ट स्टार्ट करते हैं, मगर पहले आस्था ब्रेकफास्ट का बाइट अविनाश को खिलाती है, फिर खुद खाती है। ये देख अविनाश को बहुत खुशी होती है क्योंकि उसने कहीं सुना था कि झूठा खाने से प्यार बढ़ता है। ये सोच वो स्माइल के साथ ब्रेकफास्ट करता है। बीच बीच में वो आस्था को खिलाता और खुद भी खाता। आस्था भी उसे खिला रही थी। खाना खाने के बाद अविनाश और आस्था अपने कमरे में जाते हैं। तब अविनाश उससे पूछता है कि आगे क्या करना है। उसके इस सवाल पर आस्था कंफ्यूज हो जाती है और पूछती है क्या। तब अविनाश समझाता है कि वो उसकी फैमिली के बारे में बात कर रहा है। आस्था तब अविनाश को कहती है, अभी के लिए उन्हें जाने दे रही हूँ कुछ समय के लिए, फिर मैं उनसे अपना बदला लूंगी। ठीक है कहकर अविनाश ऑफिस जाने के लिए निकलता है। जाने से पहले आस्था के फोरहेड पे किस करता है, बी बोलकर चला जाता है।
तब आस्था सोचती है कि क्या किया जाए, कुछ सोच के वो बिस्तर पर लेट जाती है और सोचती है उसके बॉयफ्रेंड से बदला वो कल से लेगी, अभी आराम कर लेती हूँ। विक्रम कल से तेरे उल्टे गिन चालू हो जाएँगे, जिस तरह तुमने मुझे तड़पाया था उस एक एक चीज़ का बदला लूँगी, बी रेडी फॉर रिवेंज और डेविल स्माइल करती है। वही दूसरी तरफ़ अविनाश ऑफ़िस पहुँचाया है तो सब अपना काम कर रहे होते हैं। वो अपने केबिन में सीधे चले जाता है। तब उसका असिस्टेंट आता है और उसे उसका शेड्यूल बताता है। फिर चला जाता है। अविनाश फिर अपने काम में लग जाता है। तीन घंटे बाद जब आस्था की आँख खुलती है तो देखती है दोपहर हो चुकी है। ये देख के फ्रेश होने चली जाती है और फिर नीचे आती है तो देखती है कि सर्वेंट खाना बना के चले गए हैं। ये देख वो खुद को खाना परोसती है और निवाला तोड़ खाने ही वाली होती है कि उसे अविनाश की याद आती है कि कैसे अविनाश ने उसे ब्रेकफास्ट खिलाया था। ये याद कर वो शर्मा जाती है और फिर कुछ सोच अविनाश को मैसेज करती है कि वो क्या कर रहा है, क्या उसने लंच कर लिए। दूसरी तरफ़ अविनाश जो अपने काम में लगा हुआ था उसके फ़ोन की नोटिफिकेशन आती है। वो जैसे ही देखता है मैसेज उसकी बीवी का है, वो खुश हो जाता है और जल्दी से रिप्लाई देता है नहीं। जब आस्था को उसका मैसेज मिलता है तब वो देखती है। मैसेज देख उसे याद आने लगता है कि उसकी पिछली लाइफ में भी अविनाश काम में डूबा रहता था और खुद का बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखता था। एक दिन उसे तेज बुखार था, फिर भी उसने किसी से कुछ नहीं कहा था और ना ही दवाई ली थी। उसका बुखार इतना बढ़ गया कि उसे चार दिन हॉस्पिटल में रखना पड़ा था, मगर वो उससे मिलने तक नहीं गई थी। ये सब देख अविनाश को बहुत तकलीफ़ हुई थी कि उसकी वाइफ उसे हॉस्पिटल में देखने तक नहीं आई कि वो कैसा है, मगर तब भी उसने उससे कुछ भी नहीं कहा था। ये सब याद कर उसे बहुत दुख हुआ, मगर अब वो उसका ख्याल रखेगी ये डिसाइड करती है और लंच पैक कर ऑफ़िस के लिए निकल जाती है। जब वो अविनाश के ऑफ़िस पहुँचती है और उस बिल्डिंग को देख उसे अविनाश पर प्राउड फील होता है। वो रिसेप्शन पर सीधे चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ़ अविनाश आस्था के एशेज का इंतज़ार कर रहा था, मगर जब रिप्लाई नहीं आता तो थोड़ा देखी हो जाता है, मगर दस मिनट बाद फिर से मोबाइल चेक करता है कि आस्था का रिप्लाई ना आया हो, मगर फिर भी नहीं मिलता तो फ़ोन साइड में रख उदास मन से काम में लग जाता है। मगर उसे क्या पता था कि उसे थोड़ी देर में सरप्राइज मिलने वाला है। वही आस्था रिसेप्शन पास जाके उस लड़की से बोलती है कि उसे अविनाश से मिलना है, मगर वो रिसेप्शनिस्ट थोड़ी घमंडी थी। वो उससे रूड वॉइस में पूछती है कि उसके पास अपॉइंटमेंट है, तो आस्था माना करती है। ये सुन उस रिसेप्शनिस्ट का दिमाग सरकता है। वो कहती है कि चुपचाप चले जाइए जब आपके पास अपॉइंटमेंट ही ना हो तो। पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं ऐसे लोग मुँह उठा के। असल में वो रिसेप्शनिस्ट आस्था की खूबसूरती से जलती थी, मगर कह नहीं सकती थी। मगर जैसे सुना कि उसके पास अपॉइंटमेंट नहीं ही उसे बहाना मिल गया सुनने का। ये सुन आस्था का मगज सरकता है और उस रिसेप्शनिस्ट को गुस्से से घूरते हुए प्रेसिडेंट को कॉल करने की कहती है और कहने को कहती कि आस्था आई है।
मगर वो बद्दीमक जाहिल रिसेप्शनिस्ट नहीं मानती और गार्ड को बुलाने की धमकी देती है। ये सुन आस्था का सब्र टूट जाता है और वो रिसेप्शनिस्ट के बाल खींच के मारने लगती है। उतने में अविनाश का असिस्टेंट जब शोर सुन के नीचे आता है, जब भीड़ देख उस तरफ़ आके देखता है दो लड़कियाँ जगद रही है। तो जल्दी से उनके पास आता है और पूछता है, क्या हो रहा है? ये सुन आस्था अपना सिर उठाती है। असिस्टेंट जब आस्था को देखता है तो पहचान जाता है और जल्दी से उसके पास आके कहता है, क्या हुआ मैम, आप यहाँ? आपने कहा होता तो मैं आपको लेने आ जाता। ये सुन आस्था रुकती है और खेती ही इसे जॉब पर से निकल दो। ये सुन तुरंत वो एक्शन लेता है और उसे निकाल देता है। ये देख सब डर जाते हैं कि ये लेडी कौन है। आते ही रिसेप्शनिस्ट को निकल दी और असिस्टेंट उसका ऑर्डर फॉलो कर रहा है। ये सोच ही रहे होते हैं कि उनके कान में रिसेप्शनिस्ट की आवाज़ आती है को आस्था से माफ़ी मांग रही, मगर आस्था उसे माफ़ करने से साफ़ मना कर देती है। एटीट्यूड से असिस्टेंट से पूछती है कि अविनाश का केबिन कौन सा है तो असिस्टेंट जल्दी से गार्ड को ऑर्डर देता है कि रिसेप्शनिस्ट को ऑफ़िस से बाहर निकलने का और फिर आस्था को रिस्पेक्ट के साथ लेके चला जाता है। ये देख सब शौक हो जाते हैं, मगर कोई पूछने की हिम्मत नहीं करता, सब अपने काम पे चले जाते हैं। आस्था को रिसेप्शनिस्ट पे बहुत गुस्सा आ रहा था कि उसकी वजह से अविनाश को इतनी देर भूखा रहना पड़ा और उसका मगज गर्म हुआ है अलग। अगर असिस्टेंट ना आता ना तो उसको अच्छा सबक सिखाती मैं। जब वो अविनाश के केबिन के बाहर पहुंचाती है तो असिस्टेंट को कहती है कि वो न्यू रिसेप्शनिस्ट को हायर कर देंगी, चिंता ना करे। ये सुन असिस्टेंट को डर लगने लगाता है कि अब क्या होगा, मैं कैसी रिसेप्शनिस्ट कैसे चुनेगी, मगर वो डर के मारे कुछ नहीं पूछता है और सोचता है बॉस से इस बारे में बाद में बात करेंगे। ये सोच जाने लगता है अपने केबिन की तरफ़।